Welcome back everyone. आज की वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं insects pest of sugarcane के अंदर sugarcane whitefly के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने pyrilla perpusilla के बारे में डिस्कस किया था, जिसके अंदर हमने उसकी लाइफ साइकिल डिस्कस की थी। इसके अलावा कुछ उसके कुछ जनरल हैबिटेट और जो अपीयरेंस है वो भी डिस्कस की थी। इसके अलावा हमने उसके कंट्रोल एंड डैमेज को भी डिस्कस किया था। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं sugarcane whitefly यानी कि Aleurolobus burodensis. तो इसकी हम लाइफ साइकिल डिस्कस करेंगे, कंट्रोल एंड डैमेज डिस्कस करेंगे। तो ये जो sugarcane whitefly होती है यानी कि Aleurolobus burodensis होती है, इसकी जो है किंगडम इसका एनिमिलिया होगा, फाइलम इसका आर्थ्रोपोडा होगा, क्लास इंसेक्टा इसकी एंड ऑर्डर इसका हेमिपटेरा होगा, फैमिली इसकी एल्यूरोडिडेई होगी। इस टाइप की ये जो है शुगर केन लीफ के अंदर ऐसे वाइट वाइट पैच की तरह ये वाइट फ्लाई होती है। एंड ये इसका एक एक पिक्चर है जिसके अंदर ये दिखाई हुई है। ये वाइट के ऊपर ये ब्लैक पैचेस यहाँ पे पाए जाते हैं इसके अंदर। इसके बाद इसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या हो सकता है, तो it is present all over India, specially U P, M P, West Bengal, Odisha and Bihar के अंदर ये पाई जाती है। ये मेजरली इसका डिस्ट्रीब्यूशन होता है। कौन कौन से फूड प्लांट इसके हो सकते हैं? Its main host is sugar cane. ठीक है, मेन होस्ट तो यानी कि प्राइमरी होस्ट इसका शुगर केन है, ये शुगर केन को प्रेफर करती है। लेकिन also feed on wheat, barley and other grass plant के ऊपर भी ये ईट कर सकती है। ठीक है, यानी वो इसके अदर जो है होस्ट अदर होस्ट हो सकते हैं, या फिर हम बोल सकते हैं वो सेकेंडरी होस्ट इसके हो सकते हैं, लेकिन इसका प्राइमरी और मेन होस्ट क्या होगा, शुगर केन ही होता है। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं इसकी जनरल अपीयरेंस। जनरल अपीयरेंस की अगर हम बात करें, adult white fly thirty three M M long होती है। एक्सपेंडेड इसके विंग्स होते हैं। विंग्स क्या कर रहे हैं, ऐसे एक्सपेंडेड विंग्स इसके होते हैं। स्मॉल होती है, फ्रेजाइल होती है, pale yellow and have prominent black eyes. Eyes जो है इसकी प्रोमिनेंट ब्लैक आईज इसके अंदर पाई जाती है। The female insect has longer and heavier body than the male. जो फीमेल बॉडी होती है वो कैसी होती है, वो थोड़ी सी हैवियर होती है मेल बॉडी से। The average life span of the insect is two days only. सिर्फ दो दिन ही ये जिंदा रह पाते हैं। एवरेज लाइफ स्पैन इनका सिर्फ दो दिन तक का ही होता है, यानी थोड़ा बहुत वेरी कर सकता है, लेकिन एवरेज की अगर हम बात करें टू डेज ही होता है। हैबिट्स की अगर हम बात करें क्या क्या इसकी आदतें हो सकती है, तो these are very active and fragile insect होती है, बहुत एक्टिव होती है एंड फ्रेजाइल इंसेक्ट ये होती है। Their nymphs cause main damage by sucking. And इनका जो निम्फ होता है, निम्फ क्या होता है, एग के बाद एक स्टेज आती है जिसको निम्फ बोलते हैं, तो वो निम्फ जो है वो मेन डैमेज कोज करता है बाय सकिंग। ठीक है, सेल सैप को ये सक करते हैं।
लाइफ साइकिल, इसके बाद शुगर केन व्हाइट फ्लाई की लाइफ साइकिल की अगर हम बात करें तो सबसे पहले इसके अंदर एग होंगे, इसके बाद इसके अंदर एक क्रोलर स्टेज आएगी जो क्रो क्रोल करके चलेगा, या फिर इसको हम बोल सकते हैं फर्स्ट इंस्टार स्टेज इसकी आएगी, then second आएगी, थर्ड एंड फोर्थ। टोटल इसके अंदर फोर्थ इंस्टार स्टेजेस आती है, then ये अडल्ट के अंदर बन जाता है, फिर से ये एग और ये लाइफ साइकिल इसकी चलती रहती है। तो सबसे फर्स्ट स्टेज आती है एग्स। एग्स जो होते हैं laid in the month of November and December. November and December के मंथ के अंदर इनके एग्स लेड किए जाते हैं। Eggs are conical and are laid in a group of sixty to seventy near the midrib of the lower surface of the sugar cane leaf. Sugar के लीफ का जो लोअर सरफेस है, ठीक है, नीचे वाला सरफेस है, उसके अंदर जो इसकी मिड रिब है, मिड रिब के नजदीक ये क्या करते हैं, ग्रुप के अंदर sixty to seventy near eggs का ग्रुप होता है, तो वो ले डाउन किया जाता है। A few hours after egg laying, egg turns black in color. ठीक है, एग लेइंग जो है स्टार्ट हो जाती है एंड एग जो है ब्लैक कलर का यहाँ पे टर्न हो जाता है। तो एग्स होते हैं नवंबर एंड दिसंबर में यहाँ पे ले किए जाते हैं। ले भी कहाँ किए जाते हैं, शुगर केन के लीफ के लोअर सरफेस के साइड में, और वहां पे भी जो मिड रिब होती है उसके नियर बाय ये ले किए जाते हैं। एंड ले करने के फ्यू आवर्स के बाद जो है एग जो है ब्लैक कलर का टर्न हो जाता है। इसके बाद सेकंड स्टेज आएगी निम्फ। निम्फ जो है after incubation of eight to ten days point three six mm long pale yellow nymph hatch out. ठीक है, छोटा सा एक पेल येलो निम्फ जो है वो हेच आउट होगा एग से। Nymph suck cell sap with the help of piercing type mouth parts. अब ये इंसेक्ट है, इंसेक्ट्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप के माउथ पार्ट्स पाए जाते हैं, तो ऐसे ही इसके अंदर ये पायरसिंग टाइप के माउथ पार्ट पाए जाते हैं। एंड ये पायरसिंग टाइप के माउथ पार्ट क्या करते हैं, सेल सैप को सक करते हैं। ऐसे पायरसिंग करेंगे और ये सेल सैप को सक करते जाएंगे। The nymph are black coloured. Nymph कैसा होता है, ब्लैक कलर का होता है। Nymph grow and undergo four instars within twenty five to thirty days. अब ये जो फर्स्ट टू जो फोर्थ इंस्टार तक चलती है यहाँ पे stages, first to fourth instar, ये होता है next twenty five to thirty days के अंदर। ठीक है, twenty five to thirty days के अंदर होता है। एंड इंक्यूबेशन के बाद एट टू टेन डेज के अंदर क्या होता है, ये फर्स्ट इंस्टार स्टेज आती है, फिर निम्फ बनता है। इसके अंदर ये चार स्टेजेस आती है और ये चार स्टेजेस पच्चीस से तीस दिनों के अंदर आ जाती है एंड then ये अडल्ट बन जाता है। The nymph turn grey from black during moulting. And ये जो स्टेजेस चलती जा रही है इसके ड्यूरिंग ये ब्लैक से ग्रे कलर का चेंज हो जाता है, ठीक है। ब्लैक ब्लैक से क्या हो जाता है, ग्रे कलर का ये कन्वर्ट हो जाता है, चेंज हो जाता है मोल्टिंग के टाइम पे। नेक्स्ट स्टेज इसके अंदर आती है pupa. Nymph undergo pupa stage, it last for eight to ten days तक ये प्यूपा स्टेज होती है। तो एग था, ठीक है, सबसे पहले क्या था, एग था, एग से निम्फ बना, निम्फ से प्यूपा स्टेज I and इस प्यूपा से फिर अडल्ट बनेगा। एंड इसके बाद अडल्ट जो है, adult emerge out from the pupa, pupa से जो अडल्ट है वो इमर्ज आउट होगा। Their life span is only of two days, average life span इसका टू डेज होता है। तो एग्स होते हैं, एग्स के बाद फर्स्ट क्रोलर स्टेज आती है, फिर हम बोल सकते हैं फर्स्ट यहाँ पे निम्फ बनता है, और निम्फ जो है ये धीरे धीरे करके ग्रे कलर में चेंज होता जाता है ब्लैक से, और फिर इसके अंदर नेक्स्ट स्टेज यहाँ पे आती है प्यूपा की, प्यूपा के बाद नेक्स्ट ये अडल्ट बन जाता है। तो ये लाइफ साइकिल थी इसकी। इसके बाद इसका डैमेज क्या होगा, कौन कौन सा डैमेज ये कोज कर सकते हैं। तो मेन डैमेज जो है शुगर केन को ये कोज करते हैं by nymphs by sucking the cell sap leaves. जो लीव्स की सेल सैप है, सैप सेल सैप क्या हुआ, एक लार्ज वैक्यूल्स होते हैं जिसके अंदर न्यूट्रिएंट्स भरे हुए होते हैं, वेस्ट मटेरियल भी वहां पे हो सकता है। तो ये लार्ज वैक्यूल्स के अंदर से यहाँ पे जो भी उसके अंदर कंटेंट होगा उसको ये सक कर लेंगे, ठीक है। तो सेल सैप को ये सक कर लेते हैं एंड मेनली निम्फ ऐसा करते हैं। The plants look pale yellow and the leaves remain unopened. और इसके बाद ये जो प्लांट है ये पेल येलो कलर का बन जाता है एंड जो लीव्स है वो अनओपन्ड हो जाते हैं, यानी कि ऐसे लीव को ऐसा होना चाहिए लेकिन ये ऐसे बंद रहते हैं, ये खुलते नहीं है। The sucrose content is decrease and इस वे में इनका जो सुक्रोज कंटेंट है वो डिक्रीज होता जाता है। The maximum damage occurs from July to November. In July to November maximum यहाँ पे क्या होता है, डैमेज कोज होता है। नेक्स्ट आते हैं इसके क्या क्या कंट्रोल मेजर्स हो सकते हैं इसको कंट्रोल करने के लिए व्हाइट फ्लाई को। तो सबसे फर्स्ट तो रेटून क्रॉप्स को अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे ये इतना जो है यहाँ पे पहले कट कर लिया था अपर पार्ट एंड फिर से ये ग्रो कर गया है, रीग्रो कर गया है, या फिर हम बोल सकते हैं। तो ऐसे टाइप की क्रॉप को हम राटून क्रॉप्स बोलते हैं। तो ये ऐसे टाइप की क्रॉप्स को अवॉइड करना चाहिए। Resistant varieties of sugarcane should be grown and resistant varieties जिसको ये अटैक ना कर सके। Infested leaves should be plucked and destroyed and Jin leaves के ऊपर व्हाइट फ्लाई का uh, जो इन्फेस्टेशन या फिर इन्फेक्शन हो गया है उनको इकट्ठा करके उनको डिस्ट्रॉय करने का। The harvesting should be completed before next plantation in the adjacent fields. And harvesting जो है ये completed हो जानी चाहिए before plantation in adjacent field की साइड बाय के फील्ड के अंदर, adjacent field के अंदर कोई क्रॉप उगा रहा है उससे पहले इसकी क्या हो जानी चाहिए, इसकी हार्वेस्टिंग हो जानी चाहिए। क्योंकि कई बार क्या होता है एडजेसेंट वाले जो फील्ड है, क्रॉप है, उसके अंदर कुछ ऐसे टाइप के इंसेक्ट्स होते हैं जो इस शुगर केन फील्ड को भी अफेक्ट कर सकते हैं।
Point two percent B H C और पॉइंट वन परसेंट मैलाथियोन और point one two percent endrin should be sprayed. तो ये टाइप के इंसेक्टिसाइड्स हैं जो यूज किए जा सकते हैं। इसके अलावा Folidol in ratio of three M L per one gallon of water should be sprayed. ठीक है, एक गैलन ऑफ वाटर के अंदर three M L of Folidol डाल के उसको एंड उसका भी स्प्रे किया जा सकता है। तो ये भी एक टाइप का इंसेक्टिसाइड है। तो ये अलग अलग टाइप के ये इंसेक्टिसाइड हो सकते हैं जो क्या कर सकते हैं, स्प्रे किए जा सकते हैं कंट्रोल करने के लिए व्हाइट फ्लाई के लिए। तो यहाँ तक हमने life cycle, control and damage के बारे में डिस्कस कर लिया है। तो यहाँ तक हमने शुगर केन के पेस्ट के अंदर पायरिला के बारे में, Aleurolobus के बारे में डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम शुगर केन टॉप बोरर के बारे में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.